पुत्र प्राप्ति के उपाए दोस्तों आज के इस वीडियो में आप जानेंगे पुत्र प्राप्ति के कुछ सरल उपाए दोस्तों क्या आप पुत्र की प्राप्ति करना चाहते हैं तो देखते रहिए हमारा ये वीडियो वेलकम दोस्तों डेली हेल्थ केर चैनल में दोस्तों बेटा हो या बेटी दोनों ही भगवान के वर्दान है ना तो कोई किसी से कम है ना कोई किसी से ज्यादा संसकार और माहौल इस बात का निर्धारन करते हैं कि आपका बेटा या आपकी बेटी कैसी होगी दोस्तों आईए जानते हैं कि पीरेट्स के कितने दिन बाद गर्ब ठहरने से आपको पुत्र की प्राप्ती होगी और किस दिन गर्ब ठहरने से पुत्री की प्राप्ती होगी किस रात को गर्ब ठहरने से किस तरह की संतान जन्म लेगी और पीरिट शुरू होने वाले दिन से चौथी, छटी, आठवी, दसवी, बारहवी, चौदहवी और सोलहवी रात को गर्ब ठहरने से पुत्र प्राप्त होता है जबकि पीरिट शुरू होने से पाँचवे, साथवे, नौवे, ग्यारहवे, तेरहवे और पंदरहवे दिन अगर गर्ब ठहरता है तो पुत्री की प्राप्ती होती है दोस्तों चौथी रात को गर्ब ठहरने से होने वाला बेटा कम आयूवाला और गरीब होता है जबकि पांचवी रात को गर्ब ठहरने से होने वाली बेटी भविश में सिर्फ लड़कियां ही पैदा करती है छटी रात को गर्ब ठहरने से जन्म लेने वाला बेटा मध्यम आयूवाला होता है सातवी रात को गर्ब ठहरने से जन्म लेने वाली बेटी बांज होती है आठवी रात को गर्ब ठहरने से जन्म लेने वाला बेटा एश्वरे शाली होता है नौवी रात को गर्ब ठहरने से जन्म लेने वाली बेटी एश्वरे शालीनी होती है दसवी रात को गर्ब ठहरने से जन्म लेने वाला बेटा चतुर होता है। दोस्तों पुत्र प्राप्ति के लिए पीरिट शुरू होने वाले दिन से गिन कर चौथी, छटी, आठवी, दसवी, बारहवी, चौदहवी और सोलहवी रात को संभोग करना चाहिए। जबकि पुत्री प्राप्ति के लिए पीरिट शुरू होने वाले दिन से गिन कर पाचवी, साथवी, नौवी, ग्यारहवी, तेरहवी तथा पंदरहवी रात को संभोग करना चाहिए। दोस्तों इसके लिए कुछ सावधानिया भी बरतनी होती हैं जो की इस प्रकार हैं। पीरिट की गिंती सही प्रकार करें। पीरिट शुरू होने वाले दिन को पहला दिन गिनना चाहिए। अगर आपका पीरिट 10 अपरेल को रात 9 बजे शुरू हुआ तो 11 अपरेल को रात 9 बजे आपके पीरिट का एक दिन पूरा होगा। ध्यान रहे, आप 11 अपरेल को दूसरा दिन ना गिने। पीरिट शुरू होने के 24 घंटे के बाद ही दूसरा दिन गिने। अगर आपको बेटा चाहिए तो जब तक गर्ब ठहर नहीं जाता है तब तक पांचवी, साथवी, नौवी, ग्यारवी, तेरहवी और पंदरहवी रात को सेक्स नहीं करें उसी तरह अगर आपको बेटी चाहिए तो चौथी, छठी, आठवी, दसवी, बारहवी, चौदहवी और सोलहवी रात को गर्ब धारण होने से पहले सेक्स ना करें आपकी गिंती में एक भी घंटे की गलती नहीं होने चाहिए, गलत गिंती इक्षित परणाम नहीं प्राप्त होने देगी जिस रात को आपने गर्ब धारण के लिए चुना है, उसी रात को गर्ब ठहरे, इस बात को सुनिश्चित करने के लिए भी कुछ उपाए है दोस्तों आईए जानते हैं वो उपाए कौन से हैं ध्यान रखें कि जिस रात को आपने गर्ब ठहरने के लिए चुना है, उस रात को गर्ब ठहरना चाहिए, ना कि सिर्फ संभोग होना चाहिए उसी रात को गर्ब ठहरे ये सुनिक्षित करने के लिए आपको उस रात को दो तीन बार संभोग करना चाहिए आप जितनी जादा बार संभोग करेंगे गर्ब ठहरने की संभावना उतनी जादा बनेगी दोस्तों गर्ब ठहरना सुनिक्षित करने के लिए सेक्स करने के बाद लिंग को योनी से तब तक बाहर नहीं निकालना चाहिए जब तक वक्षुद बाहर ना आ जाए और योनी को भी सेक्स के बाद तुरन साफ ना करें अगले दिन नहाते समय ही योनी साफ करें दोस्तों जिस रात को आपने गर्बधारण के लिए चुना है उससे दो चार दिन पहले ना तो सेक्स करें और ना ही हस्त मैथुन। इससे शुक्राडूओं की प्रबलता बढ़ जाएगी। उस दिन तनाव मुक्त रहें और उस दिन मानसे क्या शाररिक ठकावट ना हो इस ब भावना बढ़ जाती है। अतह इस्त्री के साथ सेक्स करने से पहले उसे पूरी तरह उत्तेजित कर ले। दोस्तों यहां हम आपको एक संतान गोपाल मंत्र के बारे में भी बताना चाह रहे हैं। इस मंत्र के उच्चारण से आपको संतान की प्राप्ती अवश्य होती दोस्तों यह संतान गोपाल मंत्र कुछ इस प्रकार है। ओम श्रीम रीम क्लीम गलोम देव की सुत गोविंद वासुदेव जगत पते देही में तन्यम कृष्न त्वमाम हम शर्णम गतह। दोस्तों इस मंत्र का हर दिन 108 बार जाब कीजिए। श्रद्धा रखें। क्योंक अच्छी बातें देखें और सुने और बच्चे के जन्म के बाद भी उसे अच्छा महौल मिले। हमारे इन टिप्स को आजमाने के बाद आपके अनुभव हमारे साथ जरूर शेयर करें। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में अपनी राय जरूर दें। आ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। ऐसे ही मत पूर उपचार जानने के लिए जुड़े रहें डेली हेल्थ के चैनल के साथ।